लोकतंत्र या लोकतंत्र के ना मूल्य होते हैं, यानी कि जिस पर आधारित वो कार्य करते हैं। तो लोकतंत्र के लोकतंत्र में या लोकतांत्रिक सरकार में तीन मूल्यों की बात की गई है। तो वो तीन मूल्य कौन से हैं? पहली होती है स्वतंत्रता, स्वतंत्रता, दूसरा न्याय, तीसरा समानता। किसी भी लोक जो लोकतंत्र है या कोई भी लोकतांत्रिक सरकार होती है उसमें ये तीन मूल्य आवश्यक होते हैं। स्वतंत्रता का मतलब है कि यहाँ पर जो सरकार है वो भी स्वतंत्र है, जो लोग चुन रहे हैं वो भी स्वतंत्र है। तो यानी कि जो फ्रीडम है, जो स्वतंत्रता है वो दोनों को मिलती है, जिससे कि वो सही फैसले ले सकते हैं। वो सारी विशेषताएं फिर दोबारा से यहाँ रिपीट हो जाएंगी। न्याय, लोकतंत्र में क्या होता है, न्याय सबको मिलता है, चाहे वो देर से मिले उसमें। अगर कोई भी गलती होती है, कोई भी सरकार, कोई भी इंसान जो है गलती करता है, तो ये न्याय के पक्ष में कार्य करता है, यानी कि न्याय ज़रूर दिलवाता है। तीसरी समानता, लोकतंत्र में सभी लोग समान है, एक समान है। एक समान का मतलब है, जैसे अभी मैंने एक वोट वाली बात करी कि हर वोट का एक ही मूल्य होता है, चाहे वो कोई भी स्त्री हो, पुरुष हो, किसी भी जाति धर्म कोई भी हो, सब जो है लोकतंत्र की नज़रों में एक समान है और सभी लोग जो है स्वतंत्र हैं और सभी लोगों को जो है न्याय मिलता है। तो ये लोकतंत्र के हम मूल्य कह सकते हैं। इन मूल्यों के आधार पर ही सरकार बनती है या जो है इसके अनुरूप ही वो कार्य करती है। अब हमने लोकतंत्र में जो है उस लोकतांत्रिक सरकार के लोकतंत्र की जो है हम लोगों ने लाभ पढ़े, लेकिन जैसे मैंने कहा कि हर चीज़ के लाभ होते हैं तो कुछ चीज़ की हानियाँ भी होती हैं। तो अब हम लोकतंत्र की हानियाँ पढ़ेंगे, हम कह सकते हैं लोकतांत्रिक सरकार की हानियाँ पढ़ेंगे। सबसे पहले हानि, जैसे मैंने कहा कि सरकार जो है हर पाँच साल बाद जो है बदलती रहती है। तो बदलना एक तरीके से हम कह सकते हैं अच्छी चीज़ भी है, क्योंकि हर सरकार को जो है सत्ता में आने का मौका मिलता है। लेकिन क्या होता है, जब सरकार जो है आती है, दूसरी सरकार आती है, तो उसको जनता की मांगों को समझने में थोड़ा सा वक्त लग जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, कोई भी एक सरकार जो है पूर्ण रूप से कार्य नहीं कर पाती है, अस्थिरता बनी रहती है। तो क्या होता है इसकी एक हानि कि सरकारें बदलती रहती हैं।
सरकारें बदलती रहती हैं, जिसके कारण जिसके कारण क्या होता है, अस्थिरता बनी रहती है, अस्थिरता की संभावना जो है बढ़ जाती है। लोकतंत्र में क्या होता है कि जो सरकारें हैं, मैंने बताया, वो बदलती रहती हैं, जिसके कारण अस्थिरता की संभावना जो है बढ़ जाती है। यानी कि कोई भी एक सरकार स्थायी रूप से रहकर कार्य नहीं कर सकती है। मान के चलिए अगर पाँच साल किसी सरकार के ख़त्म होने वाले हैं, उसके बाद मतलब उस उसी वक्त उस उन्होंने कोई फैसला लिया है कुछ भी बनवाने का, जैसे मान के चलते हैं अगर बी जे पी की सरकार है, अब उन्होंने जो है हाईवे के लिए जो है मान गए हैं और अब उन्होंने हाईवे बनाने का जो है ऑर्डर दे दिया है। अब क्या होता है, सरकार जो है मतलब चुनाव फिर से आते हैं, क्योंकि हर पाँच साल बाद सरकार बदलती है। अब हर पाँच साल बाद सरकार बदली तो चुनाव हुए, तो बी जे पी सरकार ना आके कांग्रेस या कोई भी जो है दूसरी सरकार जो है आती है, तो क्या होता है, जो फैसला बी जे पी सरकार ने उस वक्त लिया होता है, जैसी सत्ता में दूसरी सरकार आती है तो वो उन फैसलों के लिए फिर से जो भी कागजी कार्रवाई होती है, जो भी होता है, वो सारे के सारे काम जो है फिर दोबारा से करती है और फिर दोबारा जाके कहीं वो फैसला लेती है। इससे क्या होता है, जो सही फैसले होते हैं, जो भी वो पहली सरकार ने फैसले लिए होते हैं, तो दूसरी सरकार तक वो जब पहुंचाते हैं, जो भी दोबारा से वो सब चीज़ें आती हैं, तो उससे क्या होता है, फैसलों में देरी हो जाती है। यही जो है दूसरी हानि है लोकतंत्र की, कि जो फैसले होते हैं उनमें देरी हो जाती है, फैसलों में देरी। और क्या होता है, जब ये देरी होती है तो उसके कारण जो है कभी-कभी गलत फैसले ले लिए जाते हैं। जिस गलत फैसले लेने से क्या होता है कि जो आपके हित, जो जनता के हित में जो काम होना होता है वो नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से जो है जनता जो है अपनी नाराज़गी दिखाती है, फिर ये प्रोटेस्ट वगैरह होते हैं, सरकार बदलने की मांग जो है उठती है, ये सारी की सारी चीज़ें जो है होती है। अब क्या होता है कि जो जनता द्वारा चुने हुए जो लोग होते हैं, उन्हें कभी-कभी जो लोग हैं उनकी आवश्यकताएं समझने में काफ़ी वक्त लग जाता है, जिसके द्वारा वो गलत फैसले तो लेते ही लेते हैं और फैसले लेने के साथ-साथ जो है वो ऐसे फैसले ले लेते हैं जिसके द्वारा कभी-कभी सरकार भी गिर जाती है। तो जनता द्वारा, ये तीसरी हानि, जनता द्वारा चुने गए प्रतिनिधि प्रतिनिधि जो है गलत फैसला ले लेते हैं, यानी कि जो प्रतिनिधि हैं वो गलत फैसला ले लेते हैं और उन गलत फैसलों से सरकार भी गिर जाती है, लोग नाराज़ भी होते हैं और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। जनता द्वारा चुने गए प्रतिनिधि गलत फैसले ले लेते हैं ले लेते हैं। दूसरा और तीसरा पॉइंट आपस में जो है मिलता जुलता है। या तो सरकार जो है वो फैसले लेने में, जो दूसरी सरकार आती है वही सरकार जो है फैसले लेने में देरी कर देती है, और कभी कभी क्या होता है जो प्रतिनिधि हैं वो क्या करते हैं, अगर जैसे जल्दी फैसला लेने के कारण गलत फैसले ले लेते हैं, जिससे भी आगे जो है दिक्कत आती है। ये लोकतंत्र की तीसरी हानि है। एक हानि और है, सत्ता में आपने देखा होगा कि जो सरकार है वो जो है सिर्फ कुछ ही लोग चलाते हैं, यानी कि पूरी तरीके से जो भागीदारी है, जो सत्ता में जितने भी लोग होते हैं, जो सरकार में जितने भी लोग होते हैं, उनकी पूरी भागीदारी नहीं होती है। सत्ता में कुछ लोग ही जो हैं सरकार चलाते हैं, यानी कि उन्हीं के आधार पर जो है सारे फैसले होते हैं। ये भी जो हम कह सकते हैं ये लोकतंत्र की एक तरीके से कमज़ोरियों में कह सकते हैं कि ये गलत चीज़ है कि जो कुछ लोग हैं वही सरकार चलाते हैं, जिसके द्वारा सभी लोगों को आने का मौका नहीं मिलता है। जैसे अगर हम सरकारों का देखें तो केंद्रीय सरकार देखें, कुछ ही हम अपने देश में देखें तो कुछ ही सरकारें हैं जो बहुत ही ज़्यादा हम कहते हैं कि फेमस हैं या जिनको हम जानते हैं, और सत्ता में वही बार बार आती हैं। अगर हम उदाहरण लेके चलें कि जब आम आदमी सरकार जो है बनी थी, तो उसको जब वो बनी, वो जो है एक प्रोटेस्ट हुआ था, अन्ना जी और ये अरविंद केजरीवाल जी बैठे थे, तो उसी के बाद ही जो है उन्होंने एक फैसला करा आम आदमी सरकार बनाने का। क्यों? क्योंकि उनको ये आवश्यकता महसूस हुई कि सत्ता में कुछ ही लोग हैं जो सरकार चला रहे हैं और वो लोग ऐसे फैसले लेते हैं क्योंकि उन्हें लोकतंत्र की कुछ कमियां जो हैं वो दोबारा से आती हुई दिखी, तो उन्होंने जो है एक अपनी सरकार बनाई जिसे हम आप सरकार के नाम से जानते हैं। और वो जो है क्या करते हैं, उन्होंने क्या किया कि उन्होंने इन सब चीज़ों को बदलने की कोशिश करी। यानी कि कहने का मतलब ये है, जो भी फैसलों में जो देरी होती थी या जो भी प्रतिनिधि चुने जाते हैं गलत फैसले, तो वो उनको उन्होंने जो है इन सब चीज़ों से निकलने की कोशिश करी। उन्होंने अपने जैसे आप सरकार है, यानी कि अपने लोगों की सरकार, ठीक है। तो ये सारे हम कह सकते हैं कि वो जो कुछ लोग सरकार चलाते हैं तो ये उसका उदाहरण हम बोल सकते हैं। अगला क्या होता है कि कभी कभी ये पॉइंट आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ समझने की ज़रूरत है कि कभी कभी क्या होता है, हम सरकार तो बना लेते हैं लेकिन लोग जो हैं सरकार, उनकी सरकारों को तो पता ही नहीं होता है कि उनको जो है लोगों की क्या मांगे हैं, उनको ऐसा क्या कार्य करना है। तो कभी कभी क्या होता है कि हमें अपनी आवश्यकता ही नहीं पता। अगर मुझे पता ही नहीं है कि मैं पढ़ना क्यों चाहती हूँ या मैं काम क्यों करना चाहती हूँ या मुझे ये काम क्यों करना चाहिए, अगर हमें किसी चीज़ को करने के पीछे अगर वजह ही नहीं पता तो हम वो चीज़ जब करते हैं या तो वो हमसे होती नहीं है या हम उसे ढंग से कर नहीं पाते। इसी तरीके से सेम क्या होता है कि लोगों को अपनी आवश्यकताओं का जो है कभी पता ही नहीं होता, जिसके कारण जो है सत्ता में गलत सरकार भी आ जाती है, क्योंकि उनको यही नहीं पता होता, उनको अपने वोट की कीमत नहीं पता। कुछ लोग आपने देखा होगा कि वोट भी डालने नहीं जाते, उन्होंने कहा सरकार, कोई भी सरकार आती तो आने दो, हमारा तो कुछ होना ही नहीं है, हम हमें तो किसी की जरूरत नहीं। तो ये चीज़ गलत है। लोगों को अपनी आवश्यकता, अपने अधिकारों को अगर पता होगा तो सत्ता में जो है अच्छी सरकार आएगी। अच्छी सरकार आने से क्या होगा, अच्छे फैसले लिए जाएंगे, तो जो प्रतिनिधि हैं वो गलत फैसले नहीं, मतलब ये सारी जो हानियाँ हैं वो लाभ में परिवर्तित हो जाएंगी।